Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि भूल कर भी आप लोगों को किन किन चीज़ों को रास्ते में बिल्कुल भी नहीं लांघना चाहिए है, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों को और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए जानते हैं किन चीज़ों को आपको बिल्कुल भी नहीं लांघना चाहिए है। तो सबसे पहले रास्ते में कभी भी अगर कोई kaante पड़े हों आप उनको बिल्कुल भी ना लांघे, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप लोगों के कार्य में बाधा उत्पन्न होगी। अगला, अगर आप रास्ते में बालों को पड़ा हुआ देखें तो उन बालों को कभी भी ना लांघें, क्योंकि ऐसा करने से आगंतुक दोष हो सकता है और कोई ना कोई परेशानी आपकी ज़िंदगी में आ सकती है। अगला, अगर आप देखें रास्ते में या चौराहे पे नींबू और मिर्च फेंकी हुई हैं और आप कोशिश करें कि उनको बिल्कुल भी ना लांघें, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप लोगों के ऊपर बाधा आ सकती है। लोग नज़र दोष से मुक्ति के लिए नींबू और मिर्चों का प्रयोग करते हैं और वह रोड पे फेंक देते हैं, तो आप उनको बिल्कुल भी ना लांघें। अगला, अगर आप रोड पे देखें अंडे के छिलके पड़े हुए हैं या कोई खाने का पदार्थ रखा हुआ है तो उनको बिल्कुल भी ना लांघें और उनके किनारे से आप चले जाएं, क्योंकि ऐसा करने से आप लोग अगर उनको लांघेंगे तो आप लोगों की ज़िंदगी में कलह कलेश मच सकता है। अगला, अगर आप रास्ते में भस्म पड़ी हुई देखें या राख पड़ी हुई देखें तो भूल के भी उस भस्म पे पैर ना रखें, ना ही उसको लांघें, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप लोगों के ऊपर kaala jadu, तंत्र मंत्र यंत्र का बुरा असर हो सकता है। अगला, अगर आप देखें कि हड्डी या शराब की कोई भी वस्तु जैसे कि बोतल रोड पे पड़ी हुई है तो उसको बिल्कुल भी ना लांघे। ऐसा करने से रोग और बीमारियां आपको लग सकती हैं। तो आप इन चीज़ों का बिल्कुल ध्यान रखें कि रास्ते में जाते वक्त आप इन चीज़ों को ना लांघें। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा टोने टोटके इत्यादि पे जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।